रेल्वे यात्रियों के लिए अब बड़ी खबर अब 120 दिन नहीं बलकि 60 दिन पहले शिरु होगी टिकेट की बुकिंग फुल मिलेगी कनफॉर्म रेल्वे ने टिकेट आरक्षन के नियमों में बड़ा बदलाव किया है रेल्वे ने साफ किया है कि अब 120 दिन की बज़ाई सिर्फ 60 दिन पहले ही रेजर्वेशन किया जाना चाहिए नया नियम 1 नवेंबर 2026 से लागू होगा दिवाली से लेकर छट पूझा के मौके पर अक्सर आम लोगों को रेल्वे में लंबी लंबी वेटिंग का सामना करना पड़ता है इसकी एक बड़ी वज़ा लोगों का मौझूदा विवस्था में रेल्वे के रेजर्वेशन टिकेट के बुकिंग 120 दिन पहले करा लेना है अब रेल्वे बोड ने एक बड़ा फैसला लिया है जो लंबी वेटिंग की समस्या को खत्म कर सकता है अब से रेल्वे के रेजर्वेशन टिकेट के एडवांस बुकिंग सिर्फ 60 दिन पहले से ही की जा सकेगी नई ववस्था अगले महीने से ही लागू होगी रेल्वे बोड ने इसाफ किया है कि एक ही दिन में यात्रा पूरी करने वाली कुछ स्पेशल एक्स्प्रेस ट्रेन में रेजर्वेशन की जो पुरानी विवस्था है यानि एडवांस टिकेट बोड करने की जो लोवर लिमिट तै है वा पहले की तरह ही लागू रहेगी इस तरह के ट्रेन में ताज एक्सप्रेस और गोमती एक्सप्रेस समेत कई ट्रेनी शामिल है रेलवेई पोर्ट ने यह भी कहा है कि विदेशी नागरी किया परेटकों के लिए 365 दिन पहले एडवांस में रेलवेई रिजर्वेशन टिकेट बुक कराने की सुविधा पहले की तरह ही बरकरार रहेगी इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है झाल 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 झाल